तो डियर स्टूडेंट, ये है BA 1st year के 1st semester hindi का पूरा का पूरा model paper, question paper, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये मॉडल पेपर। और ये सारे जो क्वेश्चन आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक एक करके सारे क्वेश्चन हम आपको बताएंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। कई सारे फायदे इस वीडियो से। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि भाई मॉडल पेपर किस प्रकार का आ रहा है 1st semester का हिंदी का। दूसरी बात आपको पता चलेगी कि ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन जो परीक्षा में हमेशा रिपीट हो रहे हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। रामबाण वीडियो ध्यान से देखते रहिएगा पूरी, ठीक है। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, B A B C B com first year आपका वर्ष प्रथम है, सेमेस्टर आपका प्रथम, अभी इसी वर्ष 2023-24 के सेशन का पेपर है। सब्जेक्ट हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम hindi kavya है। समय 2 घंटे का मिलेगा, हालांकि कुछ यूनिवर्सिटी में 3 घंटे का पिछले साल था तो वही यहाँ पर दिखाया गया, हालांकि 2 ही घंटे का मिलता है इस बार, ठीक है। 75 का पूर्णांक होगा। सबसे पहले खंड आ आएगा, खंड आ में आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर करने से पहले कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए गए, इनको पढ़ लेना कि भैया यहाँ पर यही लिखा होता है कि अति लघु उत्तरीय में जो क्वेश्चन दिए गए हैं ये कितने प्रश्न करना है अति लघु उत्तरीय के और उसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे, ठीक है, और कितने शब्दों में उसका उत्तर लिखना, ये लिखा होता है। तो इस वीडियो से सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो एग्जाम में आपके बार-बार पूछे गए हैं, जिनके आने की संभावना है, और प्लस इन सभी का उत्तर, इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे। लेकिन सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि महत्वपूर्ण प्रश्न कौन से हैं, कौन से आएंगे एग्जाम में, उनकी ही तैयारी करें आप, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि परमाल रासो किसकी रचना है तथा इसको और किस नाम से जानते हैं। ये क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, ये कभी कदार आता है, इसलिए इसको हम 80% उम्मीद मान के चलते कि आ सकता है, बस 20% नहीं आएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है कि कबीर दास का जन्म एवं मृत्यु कहाँ माना जाता है। तो कबीर दास जी के जन्म और मृत्यु के अलग-अलग विद्वान, अलग-अलग लेखक और कवि के अनुसार अलग-अलग मतभेद हैं, ठीक है। तो आप लोगों के लिए ये रामबाण क्वेश्चन है और इनका जन्म कहाँ पर हुआ और मृत्यु कहाँ पर हुई, किस सन में हुई, इसके लिए पूरी मैंने डिटेल्स वीडियो बनाई है, अगर आपने देखा तो देख सकते हैं। और फिलहाल कहाँ पर मिलेगा इसका उत्तर, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे। कबीर दास जी से जुड़े कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा में पिछले वर्षों में लगातार पूछे गए हैं, कौन-कौन से आने की संभावना, सुन लीजिए। पहली बात, ये क्वेश्चन तो महत्वपूर्ण है ही। दूसरा क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि कबीर दास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय बताइए, ठीक है। और तीसरा क्वेश्चन आ सकता है कि कबीर दास जी की प्रमुख, अ, रचनाओं के नाम लिखेंगे, ठीक है। कबीर दास जी की, अ, जो साहित्यिक है, मतलब कि साहित्य, जो उनका रचनाओं का साहित्य है, या फिर आप लोग कह सकते हैं जो साहित्यिक क्षेत्र है, साहित्यकार जो हैं, उसकी विशेषताएं बताइए। कबीर दास जी की साहित्य की विशेषताएं बताइए। और अगला क्वेश्चन हो सकता है, 5 नंबर आ सकता है कि कबीर दास जी की, अ, धा-, धर्म सुधारक हैं और समाज सुधारक हैं, स्पष्ट कीजिए। तो कबीर दास जी धर्म सुधारक भी हैं और समाज सुधारक भी हैं, इसको लि-, इसको स्पष्ट करने के लिए आएगा, लिखने के लिए आएगा, आपको तैयार जरूर कर लेना है। रामबाण क्वेश्चन है, पक्का हमेशा फंसते हैं, तो नोट कर लीजिए प्रश्नों को।
अगला प्रश्न है, प्रश्न है कि रीत काल के प्रमुख चार कवियों के नाम लिखना है। तो रीत काल के प्रमुख चार कवियों के नाम तैयार कर लेना, जो कि हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि प्रिय प्रवास कब प्रकाशित हुई तथा इसकी रचनाकार का नाम बताइए। क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसलिए इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि केदारनाथ अग्रवाल किस काल के कवि हैं, इनकी किसी एक रचना का नाम बताइए। तो केदारनाथ जी के बारे में बहुत कम क्वेश्चन आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं और थोड़ा अगर आप परिचय पढ़ना चाहें तो केदारनाथ का पढ़ सकते हैं, हम हमेशा नहीं आता है, इसलिए इसको मैं आपको रखूँगा साठ परसेंट उम्मीद के मान के चलते कि क्वेश्चन केदारनाथ जी से जुड़ा आ सकता है। सेम टू सेम तो नहीं आएगा, कोई ना कोई क्वेश्चन एक आधा चाहे फंस जाए। ओके, जो क्लियर कट बात है, जिसको इस क्वेश्चन के आने की संभावना ज़्यादा है या फिर आएगा, उसकी मैं गारंटी ले लूँगा। जिनके नहीं आने की उम्मीद है उनको मैं बता दूंगा आपको, ठीक है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आप उन सारे प्रश्नों को तैयार करें जिनके आने की संभावना कम है। मान लीजिए आप किसी इनकेस कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेगुलर क्लासेज कर रहे हैं, तो ज़रूर जानिए, ठीक है। या फिर आप लोग मान लीजिए कि ए, डिटेल में पढ़ रहे हैं तब आपको जानना ज़रूरी है। या फिर आप ये मान लीजिए कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं फिर जो पास होना चाह रहे हैं या फिर उनके पास टाइम नहीं है, वो सिर्फ जानना चाह रहे हैं कि महत्वपूर्ण प्रश्न है वही हम तैयार करें, ठीक है। तो ये सब आप लोगों के लिए काम आएगा, ठीक है। तो आप लोग के ऊपर डिपेंड है, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि गजानन माधव जिनकी उपाधि दी गई है इनको मुक्तिबोध की, तो इनकी किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखना। ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत कम आता है, साठ परसेंट मान के चलते आ सकता है बस। और अगला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, नोट कर लीजिए। भारतेंदु युग के दो कवियों के नाम लिखिए। और एक क्वेश्चन और है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जो कि एक कवि हैं, ठीक है, इनका जीवन परिचय तैयार कर लेना, इनसे जुड़ा और इनकी रचनाओं से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो नोट कर लीजिए। अगला भी क्वेश्चन रामबाण और हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला है कि तुलसीदास की तीन रचनाओं के नाम लिखिए। तुलसीदास की कई सारी रचनाएं हैं, आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया भी है, ठीक है। और रामबाण क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा, ये वाला हंड्रेड परसेंट फंसेगा। और तुलसीदास जी का जीवन परिचय प्लस तुलसीदास जी की रचनाएं जितनी भी हैं चार से पाँच तैयार कर लेना है, और प्लस तुलसीदास जी की जो साहित्यिक परिचय है वो भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन तुलसीदास जी से जुड़े पूछे जाते हैं और इस बार भी आएंगे, नोट कर लीजिए, ठीक है, हंड्रेड परसेंट वाले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि रीत मुक्त धारा के चार कवियों के नाम लिखिए। अस्सी परसेंट है उम्मीद आने की, बाकी बीस परसेंट नहीं है। अगला प्रश्न आप लोगों की समक्ष प्रस्तुत है कि हिंदी साहित्य के किन्हीं दो इतिहास ग्रंथों के नाम लिखिए। ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए नब्बे परसेंट इंपॉर्टेंट। कुछ परीक्षाएं चाहे छोटी हों जिसमें ना आया और लगभग सभी में आया, तो ये भी आप सभी के लिए हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, नब्बे परसेंट उम्मीद है फंसेगा। तो ये रहे अति लघु उत्तरीय के टेन क्वेश्चन और दस में से जो जो भी आ सकते हैं जो पिछले वर्षों में पूछे गए हैं उनकी जानकारी मैंने आपको दे दी, ठीक है। और इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा वो मैं आपको अभी बता दूंगा, पहले पूरा मॉडल पेपर देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडवा की ओर।
खंडवा में भी आपको यहाँ पर पूरी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि भैया कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़िएगा। भाई हिंदी में आप लोगों को कुछ, जैसे कि आपने नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में हिंदी की परीक्षा दी होगी तो उसमें आप लोगों को कुछ पैराग्राफ और कुछ काव्य अवतरण दिए जाते हैं, ठीक है, कुछ दोहे दिए जाते हैं, लाइंस दी जाती है, जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती। तो सेम टू सेम इसमें भी आपको जो बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का हिंदी काव्य का जो सिलेबस है उसमें किसी भी लेसन से कोई भी पैराग्राफ या कोई भी दोहा या फिर कोई भी लाइन ली, ली जाएगी और आपको पूछा जाएगा कि भैया इसका संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। जैसे यहाँ पर लिखा है कि नीचे दिया गया जो ये काव्य अवतरण है इसकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और ये इसकी गारंटी नहीं ली जा सकती कि कौन सा आ, जो दोहा है या फिर कौन सी पैराग्राफ है जो आप लोगों के लिए संदर्भ सहित व्याख्या के लिए पूछा जा सकता है। ये हर यूनिवर्सिटी में और हर वर्ष बदला रहता है, ठीक है। तो ये अपने अनुसार आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। मेरी भव बाधा हरो राधा नागिर सोई, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुति होई, ठीक है। इसमें आप लोगों को पहले संदर्भ लिखना है कि भैया ये कौन से लेखन से लिया गया है और इसको लिखने वाले राइटर कौन है, ठीक है। ये आपको संदर्भ लिखना, फिर प्रसंग लिखना, फिर व्याख्या इसका एक्सप्लेन कर देना कि इसको हिंदी में क्या कहा जाएगा, ठीक है। बस अगर आपको इसके बारे में नॉलेज है तो इसका संदर्भ सहित व्याख्या कर सकते हैं, अगर नहीं जानकारी है तो आपके पास दूसरा भी ऑप्शन है, इसके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में से किसी एक के बारे में लिखना है बस, ठीक है, एक के बारे में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है और अगले क्वेश्चन में भी आपको पद्यांश दिए जाएंगे, यानी कुछ लाइन्स दी जाएंगी जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करना है, ठीक है। तो पहले यहाँ से शुरू होती है लाइन, ठीक है, और यहाँ पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। कहाँ पर समाप्त हो जाती है? यहाँ पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। हालांकि किसी दिन मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कैसे संदर्भ सहित व्याख्या लिखा जाता है पूरा डिटेल में, ठीक है। तो टेंशन लेने वाली बात कोई नहीं। और अगर मान लीजिए इस पैराग्राफ या फिर इस पद्यांश के बारे में आपको जानकारी नहीं ली है कि कौन से मतलब लेखक ने लिखी है, कौन से लेसन से लिया गया है, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। अथवा करके दूसरा भी आपको यहाँ पर पैराग्राफ दिया गया है, इसके बारे में आप लोग जिसके बारे में पता वो आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर अगला फिर आपको यही संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए एक क्वेश्चन और दिए जाएंगे। देखिए यहाँ पर भी पूरी लाइन लिखी है, उसके बाद अथवा करके यहाँ पर और भी यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, पैराग्राफ, इसकी व्याख्या करना है, ठीक है। कुल मिला के आपको संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए छः पद्यांश, दोहे या फिर आप लोग कह सकते हैं काव्य अवतरण दिए जाएंगे, लेकिन उनमें से किन्हीं तीन का ही आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है बस, ठीक है। आपको पूरे नंबर दिए जाएंगे। अब आ जाएंगे हम क्वेश्चन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, क्वेश्चन भी तो सुन लीजिए। क्वेश्चन ये है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन परिचय मैंने आपको पहले बता रखा है कि भारतेंदु जी का जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा, और ये रामबाण क्वेश्चन हमेशा फंसता है, इस बार फंसेगा। अगला क्वेश्चन कि पद्मावत के मान सरोवर, सॉरी, पद्मावत के मान सरोदक खंड का सार संक्षेप में लिखिए। तो सेम टू सेम क्वेश्चन तो नहीं आएगा, लेकिन पद्मावत से जुड़ा एक दो क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हंड्रेड परसेंट श्योर है।
अगला क्वेश्चन है कि अमीर खुसरो के कृतित्व यानी कि इनकी जो कृतियाँ हैं, जो रचनाएं हैं, उनके बारे में लिखना, प्लस अमीर खुसरो के बारे में परिचय पढ़ लेना, जीवन परिचय, ये आपकी परीक्षा के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और पद्मावत ये भी इंपॉर्टेंट है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। सेम टू सेम नहीं आएगा, लेकिन पद्मावत से जुड़ा कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सुमित्रानंदन पंत, पंत का मतलब पंत, सुमित्रानंदन पंत, ठीक है। तो पंत प्रकृति के सुकुमार कवि हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए, हमेशा तो नहीं आता है, लेकिन इसको अस्सी परसेंट उम्मीद मान के चलते हैं कि आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रीत काल के प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, यानी कि रीत काल का जो समय रहा है उसमें क्या विशेष रहा है उसके बारे में लिखना है, यानी कि प्रवृत्तियां या फिर विशेषताएं दोनों सेम ही एक ही चीज़ है, ठीक है। तो उसके बारे में लिखना है, कम से कम आपको चार विशेषताएं या फिर छः तो आपको लिखनी ही लिखनी पड़ेगी, कम से कम आपको डेढ़ एक पेज तो भरना ही भरना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको लघु उत्तरीय के जो नंबर है वो दिए जाएंगे पूरे, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के लिए हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन फंसेगा, नोट कर लीजिए, ओके। चलिए अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय जिनको बोला जाता है, ठीक है। तो इसमें भी भैया दिशा निर्देश दी गई हैं, इनको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि भक्ति काल के विशेषताओं पर विस्तृत प्रकाश डालिए, या फिर भक्ति काल के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, और आदिकाल के बारे में आ सकता है, वीरगाथा काल के बारे में आ सकता है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो कॉमन है, जो कि हमेशा रिपीट होते हैं, जो जो मैंने बताया, तो नोट कर लीजिए इनको भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तुलसीदास जी का जीवन परिचय पूछ रहा है कि तुलसीदास का जीवन परिचय दीजिए और साथ साथ में उनकी जो रचनाएं हैं उनको डिटेल में एक्सप्लेन करके आपको लिखना है, ठीक है। जीवन परिचय लिखना है, फिर उनका जो कृतियाँ यानी कि जो रचनाएं हैं उनके बारे में डिटेल में लिखना है कि कौन सी रचना में किस चीज़ के बारे में उल्लेख किया गया है, किस चीज़ के बारे में बताया गया, तो ये भी हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की काव्यगत विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट है, हमेशा तो नहीं आता है लेकिन ज़्यादातर परीक्षाओं में आया है, तो ये भी आप सभी के लिए हम अस्सी परसेंट मान के चलते हैं कि परीक्षा में आपके अस्सी परसेंट उम्मीद है कि फंसी फंसी जाएगा, ठीक है। निराला जी का पूरा नाम क्या है कमेंट में बताइए, अगर अभी आपको मालूम है तो सुन लीजिए फिर से बताइए अगर आपको मालूम है तो। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, निराला जी जो है ये इनको उपाधि मिली थी, ठीक है, सूर्यकांत जी को, तो इसलिए इनका नाम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हो गए, ठीक है। तो इनकी कुछ रचनाएं हैं, उन रचनाओं में क्या विशेष है वो आपको लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शोध का अर्थ बताइए, यानी कि जिसको रिसर्च बोल रहे हैं, ठीक है, इंग्लिश में अर्थ लिखना है, फिर परिभाषा लिखना है और साथ साथ में इसकी विशेषताएं भी लिखनी है, ठीक है। तो ये भी आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन शोध से जुड़ा हमेशा पूछा जाता है फर्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है। तो इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ लेना है, कम से कम आपके अगर अति लघु उत्तरीय में आया तो तीन नंबर, लघु उत्तरीय में आया तो छः से सात नंबर, और वो दीर्घ उत्तरीय में आ गया तो आपको दस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो एक यूनिक और हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर हिंदी काव्य का मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। और आपकी परीक्षा जब दे, देने जाएंगे कुछ इसी प्रकार का आपको मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि सेम टू सेम ऐसे ही आ जाएगा, same to same question same आ जाएंगे, लेकिन इस मॉडल पेपर से जो जो प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं वो मैंने आपको बताए, और उन प्रश्नों को आपको जरूर तैयार करके जाना है। और इन सभी प्रश्नों का आंसर कहाँ पर मिलेगा सुन लीजिए। अभी के लिए अगर आप सर्च करना चाह रहे हैं तो इंटरनेट सबके मोबाइल में गूगल पे सर्च कर सकते हैं, और बाकी आप हमारे Telegram, व्हाट्सअप और वेबसाइट से ज्वाइन होकर वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। हम आपको वहाँ पर पीडीएफ सेंड करते रहेंगे और डेली हमारी महासंग्राम की क्लासेज होती रहती हैं तो उनको ज्वाइन करिए और हर सब हर सब्जेक्ट की तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आप इसी तरह अन्य कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहते हैं और महत्वपूर्ण प्रश्न चाहते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद। आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके।